How to remove Google account from Android phone and other device in 2024। तो गाइस 2024 में इस स्टेप में प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना है और यहाँ पर अगर आपका एंड्रॉयड मोबाइल है उससे अगर आप अपने गूगल अकाउंट से साइन आउट करके न्यू एंड्रॉयड मोबाइल में लॉगिन करना चाहते हो, लेकिन आपको अपना ओल्ड मोबाइल से उससे उसका एक्सेस साइन आउट करना है, तो आज का टॉपिक आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा। सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना है एंड नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गूगल का, इस पर आपको टैप करना है। देन इसके बाद यहाँ पर आपको मैनेज योर गूगल अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा, just tap on it and then उसके बाद स्क्रॉल करके यहाँ पर आपको सिक्योरिटी का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिक्योरिटी में आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नीचे की तरफ योर डिवाइसेस का। सिक्योरिटी के सेक्शन में आपको योर डिवाइसेस का ऑप्शन देखने को मिलेगा। डायरेक्टली आपको उसके नीचे एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज ऑल डिवाइसेस, इस पर टैप करिए। अब उसके बाद यहाँ पर आपको वो सारे के सारे एंड्रॉयड मोबाइल के लॉगिन डिटेल्स देखने को मिल जाएंगे जिसमें आपने अपना गूगल अकाउंट लॉगिन किया है, साइन इन किया है। आप यहाँ पर आपको चेक करना है कि कौन सा आपका एंड्रॉयड मोबाइल है, वहाँ पे यहाँ पर आपके आपके एंड्रॉयड मोबाइल का नाम आपको देखने को मिल जाएगा। तो जिस भी मोबाइल से अगर आपको लॉग आउट करना है, साइन आउट करना है, बस आपको उस पर टैप करना है। जैसे कि ये मेरा एक विंडोज़ का लैपटॉप था, जब भी मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ इसमें अपना गूगल अकाउंट, तो इससे मैं सिंपल सा साइन आउट कर सकता हूँ अगर मैं चाहूँ तो, लेकिन मैं इसे साइन आउट नहीं करूँगा। अगर आपका साइन आउट का ऑप्शन समटाइम्स ऐसा भी होता है कि साइन आउट का ऑप्शन यहाँ पे दिखता नहीं है, तो ऐसे में आप सेकंड वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो जो कि डोंट रिकॉग्नाइज वाला ऑप्शन है। इसमें आपको बस अपना पासवर्ड चेंज करना है, ऑटोमेटिकली आपका गूगल अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। जैसे कि ये एक मेरा एंड्रॉइड मोबाइल है, इसमें भी साइन आउट का ऑप्शन दिख रहा है, तो मैं इस पर भी टैप करके अपने डिवाइस को लॉग आउट कर सकता हूँ। या तो अगर आपको साइन आउट का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो ये वाला ऑप्शन आप सिलेक्ट करके अपना पासवर्ड आप चेंज कर सकते हो, तो ऑटोमेटिकली आपका गूगल अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। तो ये एक सिंपल सा तरीका है, इस तरीके से आपको साइन आउट करना है। फिलहाल यहाँ पे मैं सारी डिवाइसेस यूज़ कर रहा हूँ तो इसलिए मैं यहाँ पे लॉग आउट नहीं करूँ, बट आपके केसेस में लॉग आउट करना है। So this will help you 2024।